हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Diseases of Cotton, यानी कि आज हम पढ़ेंगे कपास की बीमारियों के बारे में। चलिए शुरू करते हैं कपास की बीमारियां कि कॉटन की कौन-कौन सी डिजीज हैं। तो स्टार्ट करने से पहले आपको पहले पता होना चाहिए कि कॉटन का जो प्लांट है, कपास का जो पौधा है, उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं। अगर हम बॉल की बात करें कि सिम्टम बॉल पे आएंगे, है ना, या फिर टिंडों पे, या फिर जिसको हम डोडा बोल देते हैं उस पे सिम्टम आएंगे तो वो कौन सा पार्ट है। अगर हम बात कर रहे हैं कि उसके पत्तों पे सिम्टम आएंगे तो कौन सा पार्ट है, जब हम फ्लावर्स की बात कर रहे हैं तो कौन सा पार्ट है, है ना। चलिए आप एक बार इसको देख लीजिए, उसके बाद भी हम शुरू करते हैं कि आपके पत्तियों वाला पार्ट कौन सा है, कौन सा फूल है, कौन से आपके बॉल्स हैं और कौन से हार्वेस्ट के लिए जो हैं वो बॉल्स रेडी हैं, कैसे वो होते हैं, कौन सा स्टेम पार्ट है, कौन सा रूट्स पार्ट है। इसके बाद भी हम शुरू करेंगे बीमारियां कि कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म की वजह से होती है वो, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या उसके लक्षण हैं, कैसे हम उसको मैनेज कर सकते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं, जैसा कि हम हमेशा पढ़ते हैं। सबसे पहले लिस्ट, सबसे पहले है बैक्टीरियल ब्लाइट या फिर एंगुलर लीफ स्पॉट या फिर ब्लैक आर्म। इसका नाम क्या है, किसकी वजह से होता है? जेंथोमोनास एक्सोनोपोडिस पैथोवार माल्वेसियरम। तो ये जो आपका बैक्टीरियल ब्लाइट है या फिर एंगुलर लीफ स्पॉट है या फिर ब्लैक आर्म है, अगर हम हिंदी में बात करें इसकी तो इसको हम बोल देते हैं कपास की जीवाणु अंगमारी। और अगर बात करते हैं एंगुलर लीफ स्पॉट की तो एंगुलर लीफ स्पॉट को क्या बोल देते हैं? कोनिया पत्ता धब्बा, कोनिया पत्ता धब्बा। उसके बाद में है ब्लैक आर्म, तो ब्लैक आर्म को बोल देते हैं काली भुजा। तो ये जो आपका बैक्टीरियल ब्लाइट है या फिर कपास की जीवाणु अंगमारी है, एंगुलर लीफ स्पॉट है यानी कि कोनिया पत्ता धब्बा है या फिर ब्लैक आर्म है यानी कि काली भुजा रोग है, ये आपका कपास का सबसे सबसे इंपॉर्टेंट रोग है। सबसे ज्यादा प्रमुख ये जो रोग है वो कपास का है। सबसे इंपॉर्टेंट जो बीमारी है ये कपास की है। किसकी वजह से होती है? जेंथोमोनास एक्सोनोपोडिस पैथोवार माल्वेसियरम, यानी कि ये क्या है? बैक्टीरियल डिजीज है, बैक्टीरिया की वजह से होने वाली बीमारी है।
चलिए दूसरी डिजीज देखते हैं। दूसरी का नाम है वस्कुलर विल्ट। वस्कुलर विल्ट किस वजह से हो रही है? Fusarium oxysporum forme specialis var infectum. तो ये फ्यूजेरियम स्पीशीज की वजह से हो रही है। जो आपकी वेस्कुलर विल्ट है वो Fusarium oxysporum forme species var infectum की वजह से हो रही है। इसको हम क्या बोल देते हैं? विगलन या फिर उकठा रोग बोल देते हैं या फिर पौध अंगमारी रोग बोल देते हैं। तो ये जो आपका वेस्कुलर विल्ट है जिसको हम विगलन बोल देते हैं या उकठा रोग बोल देते हैं, ये किसकी वजह से होता है? फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम जो फॉर्मल स्पीशीज है वास इन्फेक्टम की वजह से होता है। अगली है ग्रे मिल्ड्यू या फिर दहिया डिजीज। तो ये जो आपकी दहिया डिजीज है ये किसकी वजह से होती है? रामुलेरिया एरियोला की वजह से होती है। परफेक्ट स्टेज क्या है उसकी, यानी कि टीलियोमॉर्फ स्टेज क्या है, सेक्सुअल स्टेज क्या है, बाइकोस्फेरेला एरियोला। इसके बाद में है एंथ्राक्नोज। तो एंथ्राक्नोज किसकी वजह से होता है? कोलेटोट्राइकम गॉसिपाई की वजह से, या फिर और भी स्पीशीज है जैसे कि कोलेटोट्राइकम कैप्सिसी। उसके बाद में है रेडनिंग या फिर लाल्या डिजीज। इसके बारे में आपने सुना भी होगा। तो ये जो लाल्या डिजीज है या फिर रेडनिंग डिजीज है क्यों होती है? जब सॉइल की कंडीशंस अच्छी नहीं होंगी, जो मिट्टी की आपकी कंडीशंस है वो अच्छी नहीं होंगी तो लाल्या डिजीज होगी, है ना। जैसे कि प्रॉपर उसको क्या नहीं मिल रहा, पानी नहीं मिल पा रहा है, तो ये लाल्या डिजीज होती है। तो हमने पढ़ी यहाँ पे बैक्टीरियल ब्लाइट या फिर एंगुलर लीफ स्पॉट या फिर ब्लैक आर्म डिजीज। सबसे पहले हम पढ़ेंगे इस डिजीज के बारे में, उसके बारे में हम विल्ट के बारे में डिस्कस करेंगे, कौन-कौन सी विल्ट आती हैं, ग्रे मिल्ड्यू के बारे में डिस्कस करेंगे, एंथ्राक्नोज के बारे में डिस्कस करेंगे और जो लालिया डिजीज है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले है बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट। अब ये जो बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट है या फिर कपास की जीवाणु जो अंगमारी है, ये जो कॉटन का सबसे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोग है, है ना। इसमें ना पांच टाइप के सिम्टम देखने को मिलते हैं। कौन-कौन से देखते हैं? एक है सीडलिंग ब्लाइट, दूसरा है एंगुलर लीफ स्पॉट, तीसरा है वीन ब्लाइट या फिर वीन नेक्रोसिस या फिर ब्लैक वीन भी बोल देते हैं। अगला सिम्टम है ब्लैक आर्म सिम्टम और उससे अगला है स्क्वायर रॉट या फिर बॉल रॉट सिम्टम। देखते हैं इसको क्या बोलते हैं। जो आपकी सीडलिंग ब्लाइट है इसको बोल देते हैं नवजात पादप अंगमारी।
पढ़ेंगे इसके बारे में कि क्या क्या सिम्टम है। जो आपका सीडलिंग ब्लाइट है उसको बोल देते हैं नवजात पादप अंगमारी। उसके बाद में एंगुलर लीफ स्पॉट जिसको हम बोल देते हैं कोणीय पत्ता धब्बा। उसके बाद में है वीन ब्लाइट, वीन नेक्रोसिस या फिर ब्लैक वीन, जिसको हम बोल देते हैं, वीन का मतलब होता है शिराएं, तो काली शिराएं। उसके बाद में है ब्लैक आर्म, ब्लैक आर्म को बोल देते हैं काली भुजा। और लास्ट है स्क्वायर रॉट या फिर बॉल रॉट, तो इसको बोल देते हैं डोडा सड़न। तो ये मेनली पांच टाइप के आपको सिम्टम देखने को मिलते हैं बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट में। जो आपका कॉटन का बैक्टीरियल ब्लाइट है उसमें पांच सिम्टम मेनली देखने को मिलते हैं। कौन कौन से हैं? एक सीडलिंग ब्लाइट है जो है नवजात पादप अंगमारी, एंगुलर लीफ स्पॉट है जो है कोनिया पत्ता धब्बा, वीन ब्लाइट, वीन नेक्रोसिस या फिर ब्लैक वीन है जो है काली शिराएं, ब्लैक आर्म है जिसको बोल देते हैं काली भुजा रोग, और है स्क्वायर रॉट या फिर बॉल रॉट सिम्टम। देखते हैं अब इन सिम्टम में क्या क्या होता है। सबसे पहले है सीडलिंग ब्लाइट, यानी कि जो आपका नवजात पादप अंगमारी है। तो जो सीडलिंग ब्लाइट है उसमें क्या होता है, सबसे पहले जो आपका कॉटिलेडन है, कॉटिलेडन के ऊपर आपको वाटर सोक्ड, वाटर सोक्ड का मतलब है जल सिक्त, जल सिक्त धब्बे देखने को मिलेंगे जो या तो सर्कुलर होंगे या फिर इरेगुलर होंगे। और उसके बाद में ये जो आपका इन्फेक्शन है ये पिटियोल के थ्रू स्टेम में चला जाएगा। पिटियोल का क्या मतलब है, जो आपका बीज की डंडियां होती हैं, है ना, तो वो क्या है बेसिकली पिटियोल है, तो उसके थ्रू ये क्या कर, चला जाएगा आपके बाकी प्लांट पार्ट में चला जाएगा। और लास्ट में क्या होगी, आपकी जो सीडलिंग है उसकी डेथ हो जाएगी। तो ये है आपका सबसे पहले सीडलिंग ब्लाइट। जो हम कॉटिलेडन बोल रहे हैं, कॉटिलेडन का मतलब है हिंदी में अगर बोलें तो बीज पत्र। तो सबसे पहले क्या होगा, जो बीज पत्र है उसके ऊपर आपको छोटे सर्कुलर यानी गोल या फिर इरेगुलर अनियमित धब्बे देखने को मिलेंगे, है ना। कैसे होंगे वो, भूरे और काले रंग के होंगे। और उसके बाद में क्या होगा, आपके जो डंठल हैं, जो डंडियां हैं, उसके थ्रू क्या होगा, ये स्टेम में, तनों में इंफेक्शन चला जाएगा। तो ये है आपका सीडलिंग ब्लाइट। और उसके बाद में जो सीडलिंग्स है उसकी डेथ हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा सिम्टम है एंगुलर लीफ स्पॉट। ये जो आपका एंगुलर लीफ स्पॉट है, तो पत्तों पे आपको इसके जो सिम्टम है, जो इसके लक्षण है, वो स्पष्ट दिखाई देते हैं। तो ये जो आपका कोणीय धब्बा लिखा है हमने। तो कोणीय धब्बा हम क्यों बोलते हैं, समझ लेते हैं इस चीज को भी। ये आपका पत्ता है, है ना। तो जैसे ये जो आपकी शिराएं हैं, शिराओं के साथ साथ में एक कोन पे ये आपको धब्बे देखने को मिलेंगे, तो इसको हम बोल देते हैं एंगुलर लीफ स्पॉट या फिर कोणीय धब्बा हम इसको बोल देते हैं। अब ये धब्बे कैसे होंगे? डार्क ग्रीन, गहरे हरे रंग के होंगे, वाटर सोक्ड होंगे, यानी कि जल सिक्त आपको धब्बे देखने को मिलेंगे। पहले लोअर सरफेस पे होंगे, पत्ते के निचले भाग पे होंगे। उसके बाद में ये क्या करेंगे, बेसिकली एंगुलर बन जाएंगे, है ना। एक एंगल पे जो आपके वीन्स हैं या वीनलेट्स हैं, मतलब कि शिराओं के साथ में आपको धब्बे साथ साथ में देखने को मिलेंगे। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, तो बिल्कुल शिराओं के साथ में आपको ये धब्बे देखने को मिलेंगे। जैसे ही आपका लीजन पुराना हो जाएगा, जैसे ये धब्बे आपके पुराने हो जाएंगे तो ये लाल से भूरे रंग के हो जाएंगे, है ना, गहरे भूरे रंग के हो जाएंगे और इन्फेक्शन आपका शिराओं तक पहुंच जाएगा, है ना, इन वीन्स तक पहुंच जाएगा, वीनलेट्स तक पहुंच जाएगा। अगले में देखते हैं कि वीनलेट्स तक पहुंचेगा तो उसको हम क्या बोलते हैं। तो जब आपका इन्फेक्शन वीनलेट्स तक पहुंचेगा उसको हम बोल देते हैं वीन ब्लाइट या फिर वीन नेक्रोसिस या फिर ब्लैक वीन हम उसको बोल देते हैं। क्या होगा, अब एक बार अगर आपके धब्बे एंगुलर बन गए, है ना, कोणीय बन गए, तो उसके बाद में क्या होगा, वो जो आपकी वीन्स हैं, जो शिराएं हैं, उनको भी काला करना शुरू कर देगा, उनमें ब्लाइट आ जाएगी। तो टिपिकली ब्लाइटिंग आपको जो सिम्टम्स है वो देखने को मिलेंगे, इसीलिए हमने इसको क्या बोल दिया, वीन ब्लाइट बोल दिया। उसके बाद में क्या होगा, जो लीव्स हैं वो आपकी कैसी हो जाएंगी, क्रिंकल हो जाएंगी, है ना, और मुरझा जाएंगी आपकी जो लीव्स हैं इसकी वजह से। और उसके बाद में डीफोलिएशन हो जाएगी, मतलब कि पत्ते झड़ जाएंगे। तो यहां तक क्लियर हो गया। तीन सिम्टम हमने पढ़ लिए। पहले हमने पढ़ा सीडलिंग ब्लाइट, है ना, एंगुलर लीफ स्पॉट, और तीसरा है वीन ब्लाइट। अब आगे के सिम्टम पढ़ते हैं कि अगले सिम्टम में क्या होता है। अगला है ब्लैक आर्म सिम्टम। तो ब्लैक आर्म सिम्टम में क्या होता है, जो आपकी स्टेम है या फिर जो फ्रूटिंग ब्रांचेस हैं वहां पे क्या होगा, आपको डार्क ब्राउन मतलब कि गहरे भूरे रंग के और काले रंग के लीजन देखने को मिलेंगे, गर्डलिंग हो जाएगी और आपकी जो प्री मैच्योर ड्रूपिंग है, मतलब कि मैच्योर होने से पहले ही आपकी जो लीव्स है वो नीचे गिर जाएंगी। और जो आपकी स्टेम है, जो आपकी भुजा है, वो आपको टिपिकली वो लटकी हुई दिखाई देगी, है ना, काले रंग की बिल्कुल सूख जाएगी और लटकी हुई दिखाई देगी, जिसको हम ब्लैक आर्म बोल देंगे। तो बेसिकली ब्लैक आर्म में क्या हो रहा है, काली भुजा में क्या हो रहा है, जो आपका तना है, है ना, जो आपकी स्टेम है वो आपको लटकी हुई दिखाई दे रही है। क्यों? क्योंकि वो काली पड़ गई है। क्यों पड़ी है? क्योंकि उस पर क्या हुआ है, इन्फेक्शन हो गया है, जो लीव्स हैं वो भी, उसके पत्ते भी झड़ गए हैं और टिपिकली आपको वो लटकी दिखाई दे रही है, गर्डलिंग हो गई है, उसको हम बोल देते हैं काली भुजा का लक्षण है ना, या फिर ब्लैक आर्म जो सिम्टम है वो हमें इसमें देखने को मिलता है। इसके बाद में स्क्वायर रॉट या फिर बॉल रॉट सिम्टम। तो बॉल रॉट सिम्टम में बेसिकली क्या है, हम बोल रहे हैं इसको जो बॉल है उसको डोडे भी बोल देते हैं, टिंडे भी बोल देते हैं, है ना। तो उसके ऊपर आपको क्या दिखेगा, जल सिक्त कुछ धब्बे दिखेंगे, है ना, काले से भूरे रंग के कुछ धब्बे आपको देखने के मिलेंगे। उसके बाद में क्या होगा, ये धब्बे आगे बढ़ जाएंगे और उसको क्या होंगे, ये अनियमित धब्बे होंगे और धंसे हुए होंगे, अंदर की तरफ को होंगे। तो बॉल्स पे क्या होगा, जल सिक्त आपको धब्बे देखने को मिलेंगे जो आपके काले रंग के होंगे और अंदर की तरफ को होंगे और अनियमित होंगे। इन्फेक्शन धीरे धीरे सारे प्लांट इसमें पहुंच जाएगा और क्या होगा, आपका ये जो बॉल है ये गिर जाएगा, है ना, श्रेडिंग हो जाएगी, टूट जाएगा, गिर जाएगा। तो ये है आपका बॉल रॉट सिम्टम या फिर स्क्वायर रॉट सिम्टम, जिसकी वजह से शुरू में ही क्या होगा, आपका बॉल इन्फेक्शन के बाद में लेटर स्टेज पे क्या होगा, फट जाएगा, है ना। तो जो बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया क्या करेगा, बॉल के अंदर फैल जाएगा, है ना, उस टिंडे के अंदर, उस डोडे के अंदर चला जाएगा। अब आपको पता है अगर हम जेंथोमोनास की बात करें तो जेंथोमोनास क्या करता है, येलो कलर देता है। तो ये क्या करेगा, बॉल जो अंदर से होगा वो क्या हो जाएगा, पूरा पीले रंग का पड़ जाएगा। क्यों पड़ेगा, बैक्टीरिया की पिगमेंट की वजह से देगा, है ना। और उसकी वजह से क्या होगा, मार्केट वैल्यू क्या होगी, कम हो जाएगी। सीड्स को भी अफेक्ट करेगा और सीड्स की भी जो वायबिलिटी है वो कम हो जाएगी, बीजों की भी। चलिए एक बार देख लेते हैं, यह आपका बैक्टीरियल ब्लाइट था, ये वीनल नेक्रोसिस इसके सिम्टम है, है ना, एंगुलर लीफ स्पॉट के, और ये है आपका बॉल रॉट जिसमें आपका जो डोडा है वो सड़ गया है। चलिए अब इसके बाद में हम डिस्कस करते हैं कि बैक्टीरिया कहाँ रहता है, कैसे सरवाइव करता है और कैसे हम उसको मैनेज कर सकते हैं। तो बैक्टीरिया सरवाइव और infected dried plant debris in soil for several years, की मिट्टी में रहेगा जो भी आपका प्लांट डेब्री है, है ना, जो भी आपके सूखे हुए प्लांट्स हैं वहां पे बहुत टाइम तक बैक्टीरिया सरवाइव करेगा। बैक्टीरिया सीड बॉर्न है, है ना, और ये क्या करेगा, फज में रह सकता है। फज क्या होता है आपको पता है, ये कॉटन का सीड है, है ना। इसमें क्या होता है, बहुत सारे धागे होते हैं, बाहर की तरफ को बहुत सारे फाइबर्स होंगे। इसको अब हम हटा देते हैं, है ना, डीलिंटिंग कर देते हैं इसकी, तो भी आपकी सीड के पास छोटे-छोटे बाल रह जाते हैं। उन छोटे-छोटे बालों को हम फज बोल देते हैं, है ना। तो बैक्टीरिया आपका कहाँ रह रहा है, एक तो सीड बॉर्न है, या तो फिर एक ऐसे रह रहा है जो फज है, जो सीड कोट के ऊपर यानी कि बीज के ऊपर भी ये रह रहा है।
प्राइमरी इंफेक्शन जो प्राथमिक इसका संक्रमण है वो किसकी वजह से हो रहा है? सीड की वजह से हो रहा है। और जो सेकेंडरी स्प्रेड है, दूसरी बार जो उसकी रोग चक्र बन रहा है वो किसकी वजह से बन रहा है? हवाओं की वजह से बन रहा है, बारिश की वजह से बन रहा है, इरिगेशन का जो पानी है उसकी वजह से बन रहा है, या फिर आपके कोई कीट पतंग है, इंसेक्ट्स है उनकी वजह से बन रहा है, या फिर जो आप टूल यूज करते हैं उसकी वजह से बन रहा है, है ना। तो बैक्टीरिया, अब देखो जहाँ पे आपको पता है कि बैक्टीरिया सीड में रह रहा है तो आप मैनेजमेंट में भी क्या करोगे, सीड ट्रीटमेंट दोगे, है ना, बीजों का उपचार करोगे। अगर आपको पता है कि बैक्टीरिया सॉइल में रह रहा है, मिट्टी में रह रहा है, तो आप क्या करोगे, मिट्टी से रिलेटेड जो मैनेजमेंट है उसको फॉलो करोगे। तो यहाँ पे मिट्टी में भी रह रहा है और बीजों में भी रह रहा है, तो देखते हैं इसकी मैनेजमेंट हम कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा कि बैक्टीरिया फज में रह रहा है, मतलब कि जो बीजों के बाल हैं उसमें रह रहा है। तो आपको क्या करना है, उन बालों को पूरी तरह से रिमूव कर देना है, हटा देना है। कैसे हटा सकते हैं, जो आपका कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड है, है ना, उसके साथ में हम उसको हटा सकते हैं। उसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, जो आपके सीड्स हैं जिसमें डीलिंटिंग हुई है, डीलिंटिंग समझते हैं ऐसे बीज जिनके आपने जो बाहर के बाल हैं उनको हटा दिया है, है ना। डीलिंटिंग क्या है, कॉटन में एक प्रोसेस है जिसमें बाहर के जो बाल हैं उनको हम हटा देते हैं। तो हम उन सीड्स को कार्बोक्सिन के साथ में ट्रीट कर सकते हैं। और जो आपके इन्फेक्टेड प्लांट हैं जिन पे इन्फेक्शन हुआ है उसको आप हटा दोगे, उनको रिमूव कर दोगे। उसके अलावा जो ऑल्टरनेट होस्ट हैं या फिर जो वॉलंटियर होस्ट हैं, है ना, जो अवैकल्पिक प्लांट हैं, उन पौधों को भी आप क्या कर सकते हो, हटा सकते हो। अर्ली थिनिंग कर सकते हो, वो क्यों करेंगे कि जो बैक्टीरिया है उसका स्प्रेड आगे ना पहुँचे। उसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, पोटैश के साथ में अर्थिंग अप कर सकते हैं। रेजिस्टेंट वैरायटीज कौन कौन सी हैं, एक है सुजाता 1412 और सी आर एच सेवन वन, तो ये इसके लिए रेजिस्टेंट वैरायटी है। अब हमने बैक्टीरिया के लिए क्या पढ़ा था कि हम क्या करेंगे, एंटीबायोटिक्स यूज करेंगे। तो इसके केस में भी हम क्या करेंगे, आपको मैंने बताया है कि एंटीबायोटिक्स कौन-कौन सी है। अब आप मुझे बताएँगे कि कौन-कौन से एंटीबायोटिक्स हम बैक्टीरिया के अगेंस्ट यूज कर सकते हैं। बैक्टीरिया के लिए कौन-कौन सी हम यूज कर सकते हैं एंटीबायोटिक्स, आप मुझे बताएँगे। उसके बाद में हम आगे डिस्कस करते हैं नेक्स्ट डिजीज को कि बैक्टीरिया के केस में अब हमने पढ़ा, हम इसमें क्या कर रहे हैं, डीलिंटिंग कर रहे हैं, है ना, हम उसको ट्रीट कर रहे हैं, जो उसका फर्स्ट पार्ट है, जिन बालों में हो सकता है कि उसके अवशेष हों बैक्टीरिया के, तो उसको हम रिमूव कर रहे हैं, ट्रीटमेंट्स दे रहे हैं, सॉइल ट्रीटमेंट्स दे रहे हैं, सीड ट्रीटमेंट्स दे रहे हैं, है ना। जो भी इन्फेक्टेड प्लांट पार्ट है उसको हटा दे रहे हैं। क्यों हटा रहे हैं? ताकि जो इन्फेक्शन है वो आगे ना बढ़ पाए, है ना, एक प्लांट से दूसरे प्लांट तक ना पहुँच पाए। चलिए तो अब आपके आंसर्स देख लेते हैं।
स्ट्रेप्टोमाइसिन एक ने लिखा है तो करेक्ट है। बैक्टीरिया के लिए हम स्ट्रेप्टोमाइसिन यूज कर सकते हैं या फिर टेट्रासाइक्लिन भी यूज कर सकते हैं, है ना। उसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, कॉपर का कोई कंपाउंड, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड को यूज कर सकते हैं। चलिए करेक्ट लिखा है जिन्होंने भी लिख, अभी दिया है, हेमराज ने, आकाश ने, भारत ने करेक्ट लिखा है कि हम स्ट्रेप्टोमाइसिन यूज कर सकते हैं, उसके अलावा टेट्रासाइक्लिन भी यूज कर सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं विल्ट की तरफ को। तो विल्ट है आपकी फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम फॉर्मल स्पीशीज वास इन्फेक्टम, है ना। ये जो आपका विगलन रोग है या फिर उकटा रोग है, किसकी वजह से होता है? फ्यूजेरियम स्पीशीज की वजह से होता है। The disease affects the crop at all stages, कि सारी की सारी स्टेजेस पे, चाहे वो नवजात है, चाहे वो किशोर अवस्था में है, चाहे वो बड़ा हो गया है, सारी स्टेजेस पे, सारी अवस्थाओं पे ये क्या करेगी, अटैक करेगी। सबसे पहले सिम्टम आपको बीज पत्रों पे देखने को मिलेंगे, यानी कि कॉटिलेडन पे देखने को मिलेंगे, जो पहले पीले पड़ जाएंगे और उसके बाद में भूरे पड़ जाएंगे। जो आपका डंठल का निचला हिस्सा है, जो बेस है पिटियोल का, वहां पे भी आपको ब्राउन कलर की रिंग देखने को मिलेगी, मतलब कि ब्राउन कलर के सिम्टम देखने को मिलेंगे। और उसके बाद में क्या होगा, विल्टिंग हो जाएगी, वो मुरझा जाएगा और सूख जाएगा, जो आपकी सीडलिंग है वो सूख जाएगी। तो ये फ्यूजेरियम विल्ट के सिम्टम है। सबसे पहले पुरानी पत्तियों पे आपको इसके सिम्टम देखने को मिलेंगे और उसके बाद में नई पत्तियों पे इसके सिम्टम देखने को मिलेंगे। फिर क्या होगा, ये सारी ब्रांचेस जितने भी आपके आसपास की ब्रांचेस हैं उसके ऊपर और पूरे प्लांट के ऊपर क्या कर देगा, ड्राइंग कर देगा, उसको पूरे प्लांट को सुखा देगा, पत्ते झड़ जाएंगे और सिर्फ आपकी स्टेम अकेली रह जाएगी फील्ड में, है ना, कुछ भी नहीं बचेगा। कई बार क्या होता है, सिर्फ प्लांट के एक हिस्से में विल्टिंग होती है, जैसे ये है, इसके सिर्फ एक हिस्से में विल्टिंग हो रही है। और कई बार क्या होता है, पूरा का पूरा प्लांट ही आपका विल्ट कर जाता है, सूख जाता है, मुरझा जाता है। तो ये जो आपका इसका प्राथमिक संक्रमण है वो जमीन की वजह से होता है, है ना। तो फफूंद जो आपका फंगस है बेसिकली क्या करता है, जाल सा बनाता है। उसकी वजह से क्या होता है, जो खाद है, जो मिनरल्स है, जो न्यूट्रिशन है, वो ऊपर तक उस पौधे तक नहीं पहुंच पाएगा उस जाल की वजह से, और उसकी वजह से क्या हो जाता है, आपका जो प्लांट है उसमें विल्टिंग हो जाती है, वो मुरझा जाता है। तो ये आपके फ्यूजेरियम के सिम्टम है। सबसे पहले क्या बात है कि शुरू में जो पत्तियों का किनारे हैं, किनारों से ये सूखना शुरू होगा, है ना, पुरानी पत्तियों पे पहले सिम्टम आएंगे। तो जो आपकी साइड से किनारे हैं वो पहले सूखना शुरू होंगे और वो येलो पड़ जाएंगे, ब्राउन पड़ जाएंगे, और जो आपके बाकी नॉर्मल जो हरा हिस्सा है वो इकट्ठा हो जाएगा। तो ये आपके फ्यूजेरियम विल्ट के सिम्टम हैं पत्तों के ऊपर। इस फोटो में आप क्लियरली देख सकते हैं कि पौधा बिल्कुल सूख गया है, आपको यहाँ पे येलोइंग दिखाई दे रही है, विल्टिंग दिखाई दे रही है, ब्राउनिंग दिखाई दे रही है, मुरझा गए हैं पत्ते, किनारे भी पत्तों के भूरे हो चुके हैं, है ना।
और जब आप इसका जो स्टेम है, है ना, जो तना है, जब आप उसको चीर के देखेंगे तो आपको उसके अंदर क्या दिखाई देगा, ब्लैकनिंग, वो काला पड़ गया होगा, मटमैला पड़ गया होगा, है ना। तो यही लिखा है कि यहाँ पे क्या होगा, ब्राउनिंग और ब्लैकनिंग तो होगी, पर जब आप स्प्लिट करोगे, जब चीर के देखोगे अंदर ब्रांचेस को, तो आपको वहां पे डिस्कलरेशन देखने को मिलेगी, है ना, ब्लैकनिंग देखने को मिलेगी, कालापन देखने को मिलेगा। और कुछ टाइम बाद क्या होगा, जो बॉल्स हैं वो भी आपके कम बनेंगे, और अगर बनेंगे तो बहुत छोटे बनेंगे, और मैच्योर होने से पहले ही वो क्या करेंगे, खुल जाएंगे, ओपन हो जाएंगे। तो ये आपके फ्यूजेरियम विल्ट के क्या है, सिम्टम्स हैं। पैथोजन क्या है, एक्सटर्नली और इंटरनली सीड बॉर्न है, है ना, सॉइल बॉर्न भी है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जो प्राइमरी इन्फेक्शन है वो सॉइल की वजह से हो रहा है, जो प्राइमरी इन्फेक्शन है वो सॉइल की वजह से हो रहा है। सेकेंडरी इन्फेक्शन क्या है आपका, जो विंड के थ्रू हो रहा है या फिर इरिगेशन के पानी के थ्रू हो रहा है। तो इसके लिए मैनेजमेंट भी हम क्या करेंगे, उसी के अकॉर्डिंग मैनेजमेंट करेंगे कि सीड ट्रीटमेंट देंगे, सॉइल ट्रीटमेंट देंगे, है ना। जो इन्फेक्टेड प्लांट पार्ट्स हैं उसको रिमूव कर देंगे, बर्न कर देंगे, डीप समर प्लोइंग कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं हम पोटैश को, है ना। और नाइट्रोजन जो होगी वो हम लिमिटेड देंगे, जितनी रिक्वायर्ड है उतनी बैलेंस डोज देंगे। उसके अलावा हम एफ वाई एम वगैरह यूज कर सकते हैं और मिक्स्ड क्रॉपिंग फॉलो कर सकते हैं। अब अगर हम रेजिस्टेंट वैरायटीज की बात करें तो रेजिस्टेंट वैरायटीज कौन-कौन सी हैं, जैसे वारा लक्ष्मी है, विजय प्रताप है, जयाधर है, ये सारी आपकी रेजिस्टेंट वैरायटी है फ्यूजेरियम विल्ट के लिए। अगले तरफ चलते हैं अब नेक्स्ट हमारा कौन सा डिजीज है, वर्टिसिलियम विल्ट। अब ये जो वर्टिसिलियम विल्ट है ये वर्टिसिलियम डैलिया की वजह से होता है। चलिए इसके सिम्टम भी देख लेते हैं कि सिम्टम्स कैसे हैं कि जो आपके इन्फेक्टेड प्लांट्स हैं वो बिल्कुल छोटे होंगे, शुरू के स्टेजेस में वो छोटे रह जाएंगे। फर्स्ट सिम्टम कैसे होगा कि जो आपकी वीन्स हैं, जो शिराएं हैं, वो ब्रॉन्ज कलर की हो जाएंगी और उसके बाद में क्या होगा, इंटरवीनल क्लोरोसिस हो जाएगी, यानी कि पीलापन देखने को मिलेगा आपको वीन्स के अंदर भी, और पत्ते बिल्कुल पीले पड़ जाएंगे। उसके बाद में आपको जो लीव्स हैं वो सूखना शुरू हो जाएंगी और स्कॉर्च्ड अपीयरेंस देंगी, यानी कि बर्न्ट, जली हुई अपीयरेंस देंगी। जब आप दूर से देखोगे तो आपको लगेगा कि पैचेस में फील्ड क्या है, ड्राई हो गई है, सूख गई है। और इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसको हम बोलते हैं टाइगर स्ट्राइप या टाइगर क्लॉ अपीयरेंस। तो क्या होता है basically, the characteristic diagnostic feature is the drying of leaf margins and area between veins. कि जो आपके लीफ मार्जिन्स हैं, जो पत्तों के किनारे हैं और जो शिराओं के बीच का पोर्शन है, जो शिराओं के बीच का भाग है, वो आपको टाइगर स्ट्राइप, जैसे कि आपके बाघ के ऊपर होती है ना स्ट्राइप्स या फिर उसका पंजा होता है, उसका क्लॉ है, वैसी अपीयरेंस देता है। तो ये इसका करेक्टरिस्टिक फीचर है।
जो इन्फेक्टेड स्टेम है, रूट्स हैं, अगर आप उनको चीर के देखोगे तो आपको पिंक कलर की डिस्कलरेशन वहां पे देखने को मिलेगी। तो ये आपका वर्टिसिलियम विल्ट है, यहाँ पे आप देख सकते हो फोटोज में इसके सिम्टम्स बहुत क्लियरली। अब कहाँ सर्वाइव करेगा? एक तो ये आपका सॉइल में सर्वाइव करता है, है ना, अप टू 14 इयर्स। तो प्राइमरी जो इन्फेक्शन है वो किसकी वजह से हो रहा है? जो इसके कोनिडिया है या माइक्रोस्क्लेरोशिया है सॉइल में। और जो सेकेंडरी इन्फेक्शन है वो किस वजह से हो रहा है? जो आपकी डिजीज्ड प्लांट्स हैं उनकी वजह से हेल्दी प्लांट्स में हो रहा है। किस वजह से? जैसे कि आपके इरिगेशन वाटर है या टूल्स वगैरह की वजह से हो रहा है। तो अब हमने इसका इन्फेक्शन पढ़ लिया, मोड ऑफ स्प्रेड पढ़ लिया कि संक्रमण किस वजह से हो रहा है। तो मैनेजमेंट कैसे करेंगे? सेम चीज कि ट्रीट करेंगे हम सीड्स को, रिमूव करेंगे, जो भी हमने पीछे फ्यूजेरियम विल्ट में पढ़ा था वैसे ही मैनेजमेंट है, बस रेजिस्टेंट वेराइटीज अलग हैं। क्या है रेजिस्टेंट वेराइटीज, इनको देख लेते हैं। एक सुजाता है, एक सुविन है, सीबीएस 156 है और टॉलरेंट वेराइटी है एमसीयू फाइव डब्ल्यू टी। तो ये इसके लिए मैनेजमेंट विल्ट के लिए सेम है, सिर्फ आपकी रेजिस्टेंट वेराइटीज अलग हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं एंथ्राक्नोज के बारे में। तो आपका जो एंथ्राक्नोज है वो कोलेटोट्राइकम स्पीशीज की वजह से होता है, कोलेटोट्राइकम गॉसिपाई की वजह से होता है या फिर कैप्सिसी की वजह से होगा। तो ये क्या करेगा पैथोजन, जब शुरू की स्टेज में इन्फेक्ट करेगा, जैसे कि जो सीडलिंग्स हैं, जो नवजात पौधे हैं उनको अफेक्ट करेगा, तो आपको हल्के रेड कलर के छोटे-छोटे सर्कुलर गोल आपको जो नियमित धब्बे हैं वो आपको बीज पत्रों पे देखने को मिलेंगे। और जो आपकी पहली वाली प्राइमरी लीव्स हैं, जो प्राथमिक आपकी पत्तियां हैं, उनके ऊपर आपको इसके लक्षण देखने को मिलेंगे। अब ये लीजन जो है आपके कॉलर रीजन पे भी हो सकते हैं, स्टेम में गर्डलिंग हो जाएगी और आपकी सीडलिंग विल्ट करके उसकी डेथ हो जाएगी, है ना, मुरझा जाएगी और उसकी डेथ हो जाएगी। अगर ये था नवजात अगर पौधा है, अगर आपका मैच्योर प्लांट है, बड़ा प्लांट है, तो उसमें क्या होगा, स्टेम स्प्लिटिंग हो जाएगी, है ना, बीच से ही वो आपको चीर, चीरता हुआ दिखेगा और ब्रेक जो आपकी बार्क है वो क्या हो जाएगी, श्रेड हो जाएगी। द मोस्ट कॉमन सिम्टम, जो सबसे कॉमन सिम्टम है वो है बॉल स्पॉटिंग, है ना, कि जो आपके इसमें बॉल्स हैं उसके ऊपर आपको स्पॉट्स दिखाई देंगे। Small water soaked circular reddish brown depressed spot appear on the balls, कि जो आपके इसमें डोडे हैं उसके ऊपर क्या होंगे आपको वाटर सोक्ड जल सिक्त आपको जो गोल लाल और ब्राउन कलर के धब्बे हैं वो देखने को मिलेंगे। जो इसका लिंट है वो कैसा हो जाएगा, येलो से ब्राउन कलर का हो जाएगा और जो फाइबर्स हैं वो बिल्कुल इकट्ठे हो जाएंगे, सॉलिड मास बन जाएगा उनका। अब ये जो आपके ऐसे बॉल्स होंगे ये क्या करेंगे, ग्रो नहीं करेंगे, है ना, ये बड़े नहीं हो पाएंगे और मैच्योर होने से पहले ही सूख जाएंगे। पैथोजन हमने पढ़ लिया कि कोलेटोट्राइकम गॉसिपा या फिर कोलेटोट्राइकम कैप्सिसी की वजह से हो रहा है, जिसकी टीलोमॉर्फ स्टेज है ग्लोमेरेला गॉसिपाई।
चलिए अब आगे देखते हैं कैसे इसकी मैनेजमेंट करें। एक बार आप सिम्टम देख लीजिए कि आपको इस तरह से इसके सिम्टम्स देखने को मिलते हैं एंथ्राक्नोज के। मैनेजमेंट क्या करेंगे, सीड ट्रीटमेंट देंगे, इन्फेक्टेड प्लांट पार्ट्स को हम डिस्ट्रॉय कर देंगे, जो आपके वीड होस्ट है उनको वहां से हटा देंगे। और हम क्या कर सकते हैं, मैंकोजेब का या कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का स्प्रे कर सकते हैं जब आपकी बॉल फॉर्मेशन स्टेज होगी, है ना। जब आपके डोडे बनना शुरू होंगे तो उस टाइम पे हम मैंकोजेब, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड या फिर कार्बेंडाजिम का स्प्रे कर सकते हैं। डोजेज यहाँ दी गई हैं। नेक्स्ट है ग्रे और एरियोलेट मिल्ड्यू। अब देखो ये जो आपका ग्रे मिल्ड्यू है या एरियोलेट मिल्ड्यू है, इसका सेक्सुअल और एसेक्सुअल स्टेज कॉमनली पूछा जाता है। तो ये रामुलेरिया एरियोला की वजह से होता है। इसका जो सेक्सुअल स्टेज है वो है माइकोस्फेरेला एरियोला। क्या होता है, इसका नाम मिल्ड्यू क्यों रखा है? आपको पता है मिल्ड्यू क्या है, किसी टाइप की कोई ग्रोथ है। तो क्या होता है, पत्तों के ऊपर भी हमें जो अंडर सरफेस है, जो नीचे वाला सरफेस है, वहां पे आपको लीव्स पे पत्तों के ऊपर ग्रोथ देखने को मिलेगी, है ना। और उसके बाद में क्या होगा, धीरे धीरे वो स्पॉट्स इकट्ठे होंगे और ऊपर की तरफ को भी उसको कवर कर लेंगे, जो पत्ता है उसके ऊपर हिस्से को भी कवर कर लेंगे। तो इसके सिम्टम्स देखते हैं कि ये जो डिजीज है नॉर्मली कहाँ होगा, अंडर सरफेस होगा, है ना। जो नीचे वाली पत्तियां हैं उसके निचले हिस्से पे देखने को मिलेंगे आपको। जो इरेगुलर है, अनियमित धब्बे हैं, से एंगुलर पेल, है ना, या फिर कोणीय धब्बे आपको देखने को मिलेंगे। और वो कैसे होंगे, शिराओं के बिल्कुल साथ साथ में होंगे, है ना। कोणीय लिखा है तो शिराओं के बिल्कुल साथ साथ में होंगे। और ऊपर वाले सरफेस पे आपको जो ऊपर वाला हिस्सा है वहां पे लाइट ग्रीन या येलो ग्रीन कलर के धब्बे देखने को मिलेंगे। और उसके बाद में क्या होगा, जो व्हाइट कलर की ग्रोथ है वो सारे इसको कवर कर लेगी, पूरे पत्ते को क्या कर देगी, कवर कर देगी। और पूरे प्लांट के ऊपर भी आपका जो क्या है इसका इंफेक्शन फैल जाएगा। अब क्या होगा, जो आपकी लीव्स हैं वो मार्जिन से, जो आपके कोन, जैसे ये लीव्स हैं तो इसका जो कोना है तो किनारों से वो क्या करेंगी, सूखना शुरू हो जाएंगी, येलो ब्राउन हो जाएंगी, है ना, पीली और भूरी हो जाएंगी। और उसके बाद में वो क्या होंगी, गिर जाएंगी मैच्योर होने से पहले ही। प्राइमरी अगर हम इंफेक्शन देखें तो किसके थ्रू होता है, आपके कोनिडिया के थ्रू होगा। कहां पे होंगे वो, आपके जो डेब्री है, जो क्रॉप के अवशेष है वहां पे होंगे। सेकेंडरी इंफेक्शन कैसे होगा, विंड के थ्रू होगा, रेन्स के थ्रू होगा, इरिगेशन वाटर और टूल्स के थ्रू होगा। तो मैनेजमेंट में हम कैसे करेंगे कि सबसे पहले हमने पढ़ा कि डेब्री में रह रहा है वो, है ना, अवशेष में रह रहा है क्रॉप के, तो उन अवशेषों को सबसे पहले नष्ट कर देना चाहिए। जो भी इन्फेक्टेड प्लांट पार्ट्स है उसको नष्ट कर दो, है ना, रोग आउट कर दो उन प्लांट्स को जो आपके काम के नहीं। रोगिंग हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं कि रोगिंग क्या होता है। ज्यादा हमने नाइट्रोजन नहीं डालना है, ज्यादा हमने एक्सेस में कोई भी फर्टिलाइजर नहीं डालना है। उसके बाद में स्पेसिंग करेक्ट रखनी है और कार्बेंडाजिम का हम यूज कर सकते हैं। रेजिस्टेंट वैरायटी की बात करें तो सुजाता और वारा लक्ष्मी इसके लिए रेजिस्टेंट वैरायटी है।
वायरल डिजीज देखते हैं। अब आपको पता है लीफ कर्ल डिजीज है, है ना, इसको हम बोल देते हैं हिंदी में पत्ता मरोड़ डिजीज, पत्ता मरोड़ रोग। अब नाम से पता चल रहा है कि ये क्या है, इसमें जो आपके पत्ते हैं वो मुड़ जाएंगे, है ना, ये क्या है, आपकी वायरल डिजीज है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, जब भी आपको वायरल डिजीज देखने को मिलती है तो उसकी मैनेजमेंट हम डिस्कस कर चुके हैं, है ना। तो पत्ता मरोड़ लिखा है तो पत्ते कैसे हो जाएंगे इसमें आपके, आपको सिम्टम्स कैसे देखने को मिलेंगे कि कर्लिंग हो जाएगी, है ना, लीव्स कर्ल आपको देखने को मिलेंगी, मुड़ी हुई देखने को मिलेंगी। किसकी वजह से होता है? कॉटन लीफ कर्ल वायरस की वजह से होता है, जो क्या है, जेमिनी वायरस है। अब इसके बाद में देखते हैं कि इसका वेक्टर कौन है, इसका वाहक कौन है। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि स्प्रेड किसके थ्रू होता है। तो स्प्रेड होता है बेमिसिया टेबिसाई की वजह से। तो ये जो इसका स्प्रेड है ये सफेद मक्खी की वजह से होता है। तो ये है आपकी लीफ कर्ल डिजीज, जो किसकी वजह से ट्रांसमिट होती है, बेमिसिया टेबिसाई की वजह से ट्रांसमिट होती है। अब लास्ट में जैसा कि हर बार आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है, आप मुझे बताओगे, मैंने आपसे लास्ट टाइम पूछा था जो आपकी लास्ट क्रॉप हमने डिस्कस की थी शुगर केन, कि रेड रॉट में रेडनिंग हमें क्यों दिखाई देती है, क्यों वो अंदर से लाल दिखाई देता है। हमने पढ़ा था कि जो व्हाइट उसमें स्पेक्स है वो उसका क्या है, करेक्टरिस्टिक सिम्टम है, है ना, कि जो व्हाइट कलर के आपको स्पेक्स उसमें दिखाई देते हैं, जो पैचेस दिखाई देते हैं, वो करेक्टरिस्टिक सिम्टम है। रेडनिंग को हम इतना डायग्नोस्टिक फीचर नहीं लेते हैं। तो रेड रॉट के बारे में आप बताओगे अभी कि क्या है उसका आंसर, नहीं पता होगा तो मैं आपको बताती हूँ, थोड़े से आपके आंसर्स देख लेते हैं और उसके बाद में आपको एक और क्वेश्चन बताया जाएगा जिसको नेक्स्ट क्लास में डिस्कस किया जाएगा। तब तक आप आंसर दीजिए और मैं आपको क्वेश्चन बताती हूँ नेक्स्ट क्या है इस क्रॉप से रिलेटेड, कि जो लालिया डिजीज है, है ना, या फिर जिसको हम रेडनिंग भी बोल देते हैं, इसमें हमने लिखा है कि बैड सॉइल कंडीशंस की वजह से होती है। तो ये आपने पढ़ के आना है कि क्या डिजीज है, क्या इसमें होता है और कैसे इसकी मैनेजमेंट की जाए। तो ये जो लालिया डिजीज है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे फिर उसके बाद भी नेक्स्ट क्लास में। अभी के लिए जो मैंने आपसे पूछा आप उसका आंसर दीजिए, उसके बाद में आपको उस क्वेश्चन का आंसर दिया जाएगा जो आपसे लास्ट क्लास में पूछा गया था कि जो आपका रेड रॉट है उसमें आपको लाल रंग क्यों देखने को मिलता है, जब आप चीरते हो उस टाइम को गन्ने को तो उसके अंदर रेड कलर क्यों देखने को मिलता है। कईयों ने लिखा है सल्फ्यूरस एसिड, एक ने लिखा है शिंदे हैं, उन्होंने लिखा है प्रोटोप्लाज्म। आगे प्रोटोप्लाज्म तो करेक्ट है, पर क्या होता है, चलिए अब क्या होता है, जैसे आपका पैथोजन एंटर करेगा, है ना, जैसे उस टाइम में जाएगा तो होस्ट भी क्या करेगा, रिस्पॉन्स देगा उसको कोई, तो वो क्या करता है, उसकी वजह से जो आपका प्रोटोप्लाज्म है वहां पे क्या होगा, आपका जो लाल रंग है वो लाल पड़ जाएगा और जो उसकी सेल वॉल है, जो अंदर की सेल वॉल है, उसके साथ में वो मिक्स हो जाएगा। उसकी वजह से वो क्या करता है, आपको रेडनिंग देखने को मिलती है, लाल रंग वहां पे देखने को मिलता है। चलिए नेक्स्ट क्लास के लिए आपको लालिया डिजीज, रेडिंग डिजीज या फिर जो हमारी बैड सॉइल कंडीशन की वजह से होती है उसके बारे में पढ़ के आना है। इसका आंसर मैं आपको नेक्स्ट क्लास में दूंगी। चलिए ठीक है, थैंक यू।